मंदिर वहीं बनाया है। जी हां, आज प्रधानमंत्री narendra modi पहुंच रहे हैं राम की नगरी Ayodhya और बड़ी खबर यह कि कुछ देर में Ayodhya पहुंचेंगे PM Modi. Ayodhya एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन का आज पीएम को उद्घाटन करना है। Ayodhya को मोदी देंगे 15,000 करोड़ से भी ज्यादा की सौगात। Ayodhya में कई परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे पीएम और पीएम के स्वागत की तैयारियां देखिए सुबह से ही आपको Ayodhya से हम तस्वीरें दिखा रहे हैं।
Ayodhya वासी आज की इस Ayodhya को देखकर कैसा महसूस कर रहे हैं और कुछ खास दिग्गज लोग इस वक्त मेरे साथ हैं जिन्होंने 90 की Ayodhya को भी देखा है और आज का ये खास मौका है जब मुझे ये मौका मिला है आपसे बातचीत करने का। महाराज, क्या नाम है आपका?
भगवान शरण भागवताचार्य।
महाराज, कितना बदला हुआ महसूस कर रहे हैं आप इस Ayodhya को, क्योंकि 40 बरस से इस Ayodhya में आप रहे हैं।
Ayodhya तो इतना ज़्यादा बदल गया है कि जिसके हम अपने वाणी के द्वारा परिकल्पना नहीं कर सकते। आज पहले की स्थिति और आज की स्थिति, इतनी Ayodhya सज गई है, संवर गई है। एक भारतीय संस्कृति का जो दिग्दर्शन है वो आज देखने को मिल रहा है। भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता, हमारे भारत के जो परिपाटी रही है ऋषि मनीषियों को, वो Ayodhya जी में आज दिखाई दे रहा है। इसलिए Ayodhya तो इतना ज़्यादा बदल गया जैसे कि हम परिकल्पना ही नहीं कर सकते, अपने वाणी के द्वारा उसकी अभिव्यक्ति हम नहीं कर सकते।
मैं यही सवाल करने वाली थी महाराज, नाम आपका और क्या आपने सोचा था कि आखिर इतनी बदल जाएगी Ayodhya?
मेरा नाम राम गोविंद शरण है।
और देखिए लगातार रिपोर्ट्स हमारे सहयोगी दिखा रहे हैं Ayodhya से। इस वक्त खुद हमारे तमाम सहयोगी जुड़े हुए हैं, सीधे चलेंगे उनके पास। अभिजीत हमारे साथ जुड़ चुके हैं और कुमार कुंदन भी इस वक्त जुड़े हैं, सुरभि भी होंगी हमारे साथ, उनके पास भी हम चलेंगे। सबसे पहले कुमार कुंदन के पास चल रहे हैं। कुमार, हम लगातार आपकी रिपोर्ट्स देख रहे हैं, लेकिन हम ये भी जानना चाहेंगे Ayodhya नगरी के जो आम लोग हैं, आम वासी हैं, वो इस महोत्सव को, इस उत्सव को, इस तैयारी को, इस रूप सज्जा को Ayodhya की किस तरह से देख रहे हैं, उनके मन के भाव क्या हैं, अगर आपने उनसे बात की हो तो।
Ayodhya के लोगों की अगर बात करें तो वो लोग जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ इतना ही मानते हैं कि इससे पहले ना तो Ayodhya इतनी खूबसूरत कभी दिखी थी और ना आने वाले दिनों में, ना भूतो ना भविष्यतो वाली बात है। और ये काफ़ी सारे यहाँ पे लोग हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। बाबा, कैसी दिख रही है आज नगरी आपको?
हम्म?
Ayodhya नगरी कैसी दिख रही है?
अरे हम तो यहीं के वासी हैं, हमको नहीं आनंद रहेगा किसको रहेगा।
हाँ, बहुत बड़ी बात है।
आज हमारे घर रामलला का उत्सव है।
हाँ, कभी सोचा था ये उत्सव हो पाएगा?
हाँ, ये तो कोई नहीं सोचा था, लेकिन योगी मोदी ने जो नहीं हुआ वो करके दिखा दिए।
हाँ, किसी को उम्मीद नहीं थी ये हो पाएगा।
नहीं नहीं,
तो ये 22 तारीख को क्या होगा अगर आज ये सेमीफाइनल है तो?
22 तारीख को तो देश विदेश सब देखेंगे।
सब देखेंगे।
अरे आ रहे हैं, 50 कंट्री मुस्लिमों की आ रही है।
हाँ, अच्छा, सब लोग देखेंगे यहाँ
हाँ
जी
पे।
हाँ, हमारे हाथ से जो सैनिक।
बिल्कुल कुमार कुंदन, ये खुशी चेहरे पर देखने को मिल रही है, खास करके जो अयोध्या के वासी हैं जिनसे आप बातचीत भी कर रहे हैं, वो बता रहे हैं कि इस वक्त वो क्या महसूस कर रहे हैं, क्या एहसास है उनका। पंकज झा भी हमारे साथ अयोध्या से जुड़े हुए हैं, पंकज के पास चलते हैं। पंकज, इस वक्त आप कहां पर मौजूद हैं और पीएम के कार्यक्रम से जुड़ी क्या जानकारी, कितना वक्त और जब वो अयोध्या में मौजूद रहेंगे, नगर भ्रमण करेंगे, और सबसे बड़ी बात जो दो बड़ी सौगातें हैं, रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट का उद्घाटन, वो हमें देखने को मिलेगा।
जी हाँ बिल्कुल, हम जिस जगह पे हैं ये है, आपको दिखाता हूँ, राजकीय तुलसी उद्यान है यहाँ पर अयोध्या। और जो लोग यहाँ आते हैं उन सबको ये पता है कि कौन सी जगह है। और इसी रास्ते से होकर के प्रधानमंत्री के रोड शो की शुरुआत वगैरह होगी। और चारों तरफ देख रहे हैं कि झांकियाँ वगैरह हैं। और जैसे यहाँ पर वृंदावन से एक टोली आई हुई है कि यहाँ पर परफॉर्म करेंगी वो लोग, जो उनके हैं अपने डांस फॉर्म हैं, कान्हा की जो प्रस्तुतियाँ की जाती हैं। और उसी तरीके से सामने में अगर देखेंगे तो भील डांस वगैरह है। धीरे धीरे चूंकि ठंड बहुत है, घना कोहरा भी था, तो ये देखिए दोनों तरफ से कतारें लगाई गई हैं और रोड शो इसी तरीके से होकर के गुजरेगा। जब जाएंगे प्रधानमंत्री तो आपको बताऊं कि रोड के उस हिस्से से प्रधानमंत्री अभी जाएंगे शुरुआत में, और फिर जब लौटेंगे रोड शो करते हुए तो जिस जगह पे रोड के हिस्से पे हम खड़े हैं वहां से जाएंगे।
जी
तो आपको बताऊं ठीक 9:50 पर वो आ जाएंगे एयरपोर्ट, और उसके थोड़ी ही देर बाद वो यहाँ से गुजरेंगे जब रेलवे स्टेशन की तरफ जाएंगे। और सिर्फ रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट ही नहीं, इसके अलावा medical college, multi level car parking से लेकर के करीब 15,000 करोड़ की अलग अलग योजनाओं के शिलान्यास और लोकार्पण भी करेंगे प्रधानमंत्री मोदी।
बिल्कुल, और पंकज अब लौटेंगे आपके पास, हमें सुरभि भी हमारे साथ जुड़ी हुई नजर आ रही है। सुरभि, आपके पास आना चाहेंगे, रिपोर्ट्स तमाम हम आपकी देख रहे हैं, किस तरह का रंगारंग महोत्सव हो रहा है वहां पर। आप जहां पर मौजूद हैं हम देख रहे हैं कि वहां नृत्य भी चल रहा है इस वक्त, दिखाइए तस्वीरें।
बिल्कुल रवि, और जिस बात का जिक्र यहाँ पंकज जी कर रहे थे, मुझे लगता है कि यहाँ पर मौजूद लोगों को ना ठंड का कोई असर हो रहा है ना घने कोहरे का। ये बस उत्साहित है, उस घड़ी का इंतजार कर रहे हैं जब प्रधानमंत्री यहाँ पर होंगे। कोई झांसी से आया है, कोई हरियाणा से आया है, कोई मथुरा से खास कृष्ण लीला प्रस्तुत कर रहा है, और कोई यहाँ हमारे साथ अवधि कहाँ से आई हैं?
अवधि बधावा लोक नृत्य प्रतिमा यादव अम्बेडकर नगर अवधि बधावा लोक नृत्य है, जो कि आज हम सभी को बधैया दे रहे हैं।
हाँ,
हमारा ये जन्मभूमि बनने को तैयार हो गया है और पूरी अयोध्या नगरी सज गई, इसलिए सभी शासन प्रशासन के लोगों को बहुत बहुत बधाई देते हुए हम सभी बधावा लोक नृत्य कर रहे हैं और परिछावन कर रहे हैं, सबकी बलैया ले रहे हैं।
सबकी बलैया ले रहे हैं और
हाँ, ताकि किसी को कोई नजर ना लगे और ऐसे हमारा प्रदेश और देश आगे बढ़ता रहे, पूरे देश और दुनिया में नाम का होता रहे।
बिल्कुल, लेकिन ये जानना बहुत जरूरी है कि आज की प्रस्तुति करते वक्त क्या सोचा था आपने? ये जो बलाएं आप उतार रही हैं कि कोई नजर ना लगे, ये बात खास तौर पर ध्यान रखी थी कि भारत जिस तरीके से प्रगति कर रहा है और Ayodhya जिस तरीके से बदली है उसको कोई नजर ना लगे?
नहीं, कुछ साल ही नहीं, कई सौ वर्षों से ही हमारे देश पर कुछ ना कुछ ग्रहण लगा हुआ था, लेकिन ये समय ऐसा आ गया है कि सारी बलाएं दूर हो रही हैं और इसलिए हम लोग बलैया लेके बधाई सबको जो है दे रहे हैं।
क्या क्या करती हैं उसमें आप?
ये परिछावन हमारे अवधि लोक नृत्य का परिछावन हो रहा है, बधौआ हो रहा है, जो कि जो भी अलाएं बलाएं होती हम लोग इससे उतारते हैं। और जो है ये हमारे अवधि लोक नृत्य का माताएं बहनें गांव में भी दूल्हा दुल्हन जब आते हैं नए नवेले, जैसे हमारे राम जी जा रहे हैं मंदिर में, तो वैसे दूल्हा दुल्हन का भी इसी से परछावन होता है। तो हम लोग आज अपने मैया सीता राम जी का और लक्ष्मण भैया का हम लोग इसी से परछावन करेंगे।
देख रहे हैं रवि, यहाँ इन कलाकारों से जब आप बात करते हैं तो मैं ये जानने की उनसे कोशिश जरूर करती हूँ कि ये जानने की जरूर कोशिश करती हूँ कि किस तरीके से ये लोग सोचकर आज ये खास प्रस्तुति करने वाले हैं। इसलिए यहाँ पर देखिए, किसी को भी इस बदलते मौसम का कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बस उस खास मौके पर इनकी मौजूदगी ही इनको सौभाग्यशाली महसूस करवा रही है।
बिल्कुल अलग अलग रिपोर्ट्स हम दिखा रहे हैं, चार कैमरों से चार अद्भुत और भव्य तस्वीरें रामनगरी Ayodhya की दिखा रहे हैं।
जहां मैं देख रही हूँ कि
कितने उत्साहित है लोग, रामलला अब आ गए हैं और 22 जनवरी का वो दिन है जब राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का पूरा कार्यक्रम होगा। उससे पहले आज पीएम पहुंच रहे हैं और हमारे साथ अभिजीत भी जुड़े हुए हैं। अभिजीत, आप अपनी लोकेशन बताइए, कहां पर इस वक्त आप मौजूद हैं Ayodhya में, वहां पर इस वक्त क्या चल रहा है? सुरक्षा की दृष्टि से अगर हम बात करें तो पीएम के पहुंचने को लेकर कैसे इंतजाम वहां देखने को मिल रहे हैं?
जी, इस वक्त मैं Ayodhya के टेढ़ी बाजार चौराहे पर मौजूद हूं। हमारे साथ तमाम लोग भी मौजूद हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको तस्वीरें दिखाते हैं इस जगह की। आप देख सकते हैं कि सुरक्षा के तो चाक चौबंद इंतजाम, दो लेयर की बैरिकेडिंग जो है वो सड़क के किनारे की गई है, क्योंकि इसके दूसरी तरफ ही लोग खड़े हो सकते हैं। और अगर हम दूसरी तरफ की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यूपी पुलिस के जवान की तैनाती आपको दिखाई देगी। उसके अलावा भी सुरक्षा कर्मियों की तमाम तैनाती है और तमाम वाहन भी है जो कि लगातार मुआयना करते हुए आप देख सकते हैं कि एक कैवलकेड भी यहाँ से गुजरता हुआ आपको अभी दिखाई देगा। हालांकि एक ड्रिल हो सकती है, लेकिन सामने जिस सड़क की तरफ ये कैवलकेड आपको जाती हुई दिखाई दे रही है उस तरफ ही रेलवे स्टेशन है, जहां कि प्रधानमंत्री narendra modi रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करने जाएंगे, जो उसका रेनोवेशन हुआ है। और इसी चौराहे से गुजरेंगे तो तमाम लोग यहां पर अभी से 9 बजे के बाद ही जुटना शुरू हो गए हैं, क्योंकि वो प्रधानमंत्री narendra modi का स्वागत करना चाहते हैं, उनकी झलक पाना चाहते हैं। बड़ा मौका Ayodhya के लिए है। अब हम लोगों से जुड़ते हैं, सीधे उनसे बातचीत करते हैं।
कैसा मौका है, क्या इस तरह का दृश्य कभी अयोध्या में पहले हुआ? इस तरह का जो विकास कार्य देख रहे हैं, कैसे इसको देखते हैं आप लोग?
ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वादि साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। आज अयोध्या परम धाम में देश के यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री जी जो हमारे भारत के राजा अयोध्या में आ रहे हैं, जिस प्रकार से राम जन्मभूमि की लड़ाई 500 वर्षों के बाद ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिन्होंने आज़ादी दिलाया, आज राम जन्मभूमि भव्य और नभ बन करके तैयार हो चुका है। ऐसे माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत के लिए पूरा तीर्थ पुरोहित समाज, पूरा परम पूज्य साधु संत, अयोध्या की जनता इस प्रकार से उत्सव में उनके स्वागत सम्मान के लिए, फूलों की वर्षा के लिए, दीप माला आरती उतारने के लिए अयोध्या की जनता उत्सुक है।